मेदिनी पुरेर एई पभुत्र माटिते आस्ते पेरे निजे के धन्नो मोने कर छी शोहीद मा मतांगिनी विपलबी खुदिराम बोशूर रोक्तो रोक्तिम होई चे एई भूमी यही माटितेर तोयरी होई छिलो दामरो लिपतो जातियों सोरकार यही माटिर बीर संतान विद्या सागर महाशोई बंगाली के बर्न परिचोई दिये चे 37 चंद्रो श्वमंतेर हाथे होल्डिया बंदोर मेदिनी पुरे रेमोन माटिर गुने आमी मुगदो भारत सहीद पूरी दुनिया को दिशा दिखाने वाले महान मनिशियों संतों वीरों की पावंधरा बंगाल को मैं सर जुका करके नमन करता हूँ इस साल जब भारत आजादी के 35 वर्ष में प्रवेश कर रहा है तो ऐसी प्रड़भ में आना इस मिट्टी को नमन करना वो अपने आप में नई प्रेर्णा देता है नई उर्जा देता है पिछली बार मैं नेता जी सुभासन रबोस की जन्म जैंती प्रवंगाल आया था आज हल्दिया सहीद पस्चिम मंगाल के विकास से जुड़ी करीब पांच हजार करोड रुपिय की परियोजनाओं के स्लोकारपन और सिलान्यास करने लेक लिए आपके बीच आया हूँ इस कारकम के बाद सरकार के उस विदिवत कारकम के लिए मैं जाओंगा गैस कनेक्टिमिटी और रोड कनेक्टिमिटी को सज़क्त करने वाली ये योजनाएं यहां सुभी धाय भी बढ़ाएगी और रोजगार के अनेक अवसर भी तयार करेगी राणी चक का आधुनिक फ्राई ओवर हल्दिया डॉक कम्प्लेक्स सुविदाओं का विस्तार करेगा पडोसी देशों के साथ व्यापार कारोबार को आसान करेगा फ्राई ओवर के अलावा गैस और इंदन से जुड़े तीन बड़े प्रोजेक्स से भी यहां के उद्योगों को यहां के नागरिकों को बहुत लाब होने वाला डोबी दुर्गापूर नेट्रल गैस पाइपलाइन अब बन करके तयार है इससे पस्टिम मंगार के अनेग जीलों में पी एंजी और सी एंजी की सुविदाएं पहुंचाने में मदद मिलेगी इससे दुर्गापूर फर्टिवाजर कार खाने के लिए भी परियाप्त गैस मिल पाएगी इसी तरह LPG इंपोर्ट टर्मिनल से पस्टिम मंगार के अलावा पूरे पूर्वी भारत में LPG गैस और आशानी से मिलेगी भाई यूर बैणो पस्टिम मंगार का विकास और यहां आधुनिक इनफा सेक्टर का निर्वाण केंडर सरकार की निरंतर प्रात्विक्ता रही है कोलकाता में साड़े आठ हजार करोड रुपिय की लागत से मेट्रो प्रजेक्ट पर तेजी से काम चल रहा है इस बार के बजेट में केंडर सरकार ने इस अभियान को और विस्तार दिया है केंडर सरकार इस साल भी हजारो करोड रुपिये पस्टिम मंगाल में नेशनल हाइवे बनाने में लगाने वाली है इसके तहट कोलकाता सिलीगुडी रोड को भी अपग्रेड किया जाएगा पस्टिम मंगाल को पंजाब से जोडने वाली पूर्वी डेडिकेटेड फ्रेट कोरीडर बहुत जल्ब बनकर पुरा होने वाला इसके अलावा खड़कपुर से विड़ेवारा के लिए नए फ्रेट कोरीडर की भी घोचना की गई है पस्टिम मंगाल में रेल्वे पर भी पिछले साल की तुलना में पचीस प्रतिसत से जादा खर्च किया जाएगा यही नहीं पूर्वा मेंदनी पूर्वे पेटुआ गार्ट फिजिंग हार्वर को एक हफ के रुपने विच्छित किया जाएगा इससे हमारे मच्छुआरे साथियों को बहुत लाब होगा साथियों इस साल के बजेट में चाए बगानों से जुड़े लाखों साथियों पर भी विशेज ध्धान दिया गया है इनके लिए एक हजार करोण रुपिय के पैकेज की जवस्ता की गई है इस पैकेज का बहुत बड़ा लाख पस्टिम मंगाल के चाए बागान से जुड़े साथियों को विशेज तोर पर हमारी बहनों को मिलेगा इसमें उनकी सामाजी और आर्दिक ठिक्षिक को बहतर बनाने में बहुत मदद मिलेगा मैं इसके लिए चाए बागान से जुड़े सभी परिवारों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ माई और भेहनों आज जब मैं पस्टिम मंगाल आया हूँ तो एक सवाल पूछना चाहता हूँ साथ जो गुलावी के कालखन में भी पस्टिम मंगाल देश के सबसे बिख्षित राज्यों में सर्वों परी रहा हूँ यहां हर प्रकार का इंफ़ाव सक्टर बाकी देश के मुकाबले बहुत मजबूत था उस कालखन में भी यहां रोजगार के स्वरोजगार के अनेकों अउसर थे यहां के पौट्स समुद्र के रास्ते होने वाला व्यापार पूरे देश पे इसका कोई मुकाबला नहीं था बंगाल के लोग यहां के किसान इतने परिस्ट्रमी हैं यहां की जमीन इतनी उपजाव है बंगाल से पढ़कर निकले लोगों को जो इजब्स जो गवरो आज भी मिलता है उसकी वज़े वह एक काल भन था जब यहां की सिक्षा देश में अवल नंबर पर रहती था बंगाल के सामरसने हमेशा देश को दिक्ष्टिशा दिखाई है देश का मारदर्शन किया आखिर क्यों बंगाल विकास की अपनी उसर्वरत्तार को उस गती को बरकरार नहीं रख पाया बंगाल पहले से जितना आगे था अगर बीते दसकों में उसकी वो गती और बड़ी होती तो आज बंगाल कहां से कहां पहुँच गया हो अगर मैं हल दिया पॉर्ट शिटी की ही बात करूँ कोई एक केमिकल, पैट्रो केमिकल, फर्टिलाइजर, फुट प्रसदी, पॉर्ट्स और शिपिंग जैसे सेक्टर्स का एक प्रकारते हब रहा है तो बिरेसा क्या हो गया कि अंगने राज्यों के बंदरगा व्यापार कारोबार के बड़े केंद्र बंदते चले और पस्ति मंगाल पीछे रहे गया साथियों आज यहां जितने भी उद्योग है जितना भी कारोबार है जितना भी इन्फा सेक्टर है वो सब के सब बदलाव चाहते हैं आजुनित्ता चाहते हैं लेकिन आप सोचिए बीते दस सामों में यहां की सरकार ने कितनी फ्रेक्टरियों का सिलानाग या उद्गाटन किया उस बड़े स्टिल प्रांट का क्या हुआ जो यहां की आराजक व्यवस्ताओं के कारण शुरू ही नहीं हो सका साथियों पस्चिम मंगार की स्थिती का सबसे बड़ा कारण है यहां की राजनीती आजादी के बाद जब पस्चिम मंगार के विकास को नई दिशा देने की जरुद थी तब यहां विकास वाली राजनीती नहीं हो पाई पहले कॉंग्रेस ते साथन किया तो प्रस्टाचार का बोल बाला रहा फिर लेट का साथन लंबे समय तक रहा उन्होंने प्रस्टाचार के साथ साथ अच्चाचार को जोड़ दिया और दोनों की तरफ आगे बड़े और विकास पर उन्होंने ब्रेक लगा दिया 2011 में पुरे देश की नजरे बंगाल पर थी लेट की हिंसा और प्रस्टाचार का जरजर किला डहने की कगार पर था उस समय मम्ता दीदी ने बंगाल से परिवोर्तन का वादा किया उनकी इस वादे ने पुरे देश का ध्यान खीचा लोगों ने भरोशा किया बंगाल मम्ता की आशले के जी रहा था लेकिन दस साल उसे निर्मम्ता मिली निर्मम्ता मिली मम्ता की पेक्षा थी निर्मम्ता का शिकार हो गया लेकिन मम्ता सरकार के पहले साल में ही ये साफ हो गया कि बंगाल को जो मिला है वो परिवर्तन नहीं ये तो लेट का पुनर जीवन है और वो भी ब्याज समेट सूद समेट लेट का पुनर जीवन यानि प्रस्टाचार का पुनर जीवन अपराद और अपरादियों का पुनर जीवन हिंसा का पुनर जीवन लोग तंत्र पर हमलों का पुनर जीवन इससे पस्चिम मंगाल में गरीबी का दाइरा और बढ़ता गया पुराने उद्योगों में ताले लगते चले गई नए उद्योग लगाने के लिए को उच्छान ही रहा किसान को उतनी सुमिदा नहीं मिलती जितनी मिलनी चाहिए थी जब सरकारी सवरक्षण में लोग प्रॉपर्टी पर कबजा करेंगे जब सडकों पर आए दिन खुन खराबा होगा जब सरकारी भरतिया पार्टी के लोग करेंगे तो बंगाल के सामान नवजवान को रोजगार कैसे मिलेगा साथियों बंगाल में आप दीजी से अपने अधिकार की बात पूछ देंगे तो वो बोखला जाती है चिली मिला जाती है यहां तक की भारत माता की जय के नारे लगा दो तो भी वो नाराज हो जाती है लेकिन देश के खिलाब बोलने वाले कितना भी जहर उगल दे दीजी को गुसा ही नहीं आता है अभी आपने न्यूज में देखा होगा इन दिनों भारत को बदनाम करने के लिए कैसे कैसे आंतर राष्टिय शडियंतर सामने आ रहे हैं कैसी कैसी साजी से खुल रही है अब तो इस बात की प्लानिंग की जा रही है कि कैसे भारत को बदनाम करना है कैसे भारत की छवी को बिगाडना है साजीस करने वालों की बेचेनी इतनी जादा है कि भारत को बदनाम करने के लिए वो चाई से जुड़ी भारत की पहचान पर हमला करने की बात कर रहे हैं टी वरकर्स की कड़ी महनत पर हमला करने का शडियंतर किया जा रहा है योग जैसी योग जैसी भारत की विराचत जीसे महर्ची अर्विंदो और स्वामी विवेकरन जैसे अंगिनत महपुरुषों ने रुष्यों मुनियों ने निर्कस्वार्थ अभाव से दुनिया तक पहुंचाया उस योग पर हमला किया जा रहा है लेकिन क्या आपने बारत के खिलाप इन शडियंतों पर इन साजिसों पर दीदी के मुँ से एक भी भाग के सुना है क्या अनेक ऐसे हैं जिनों ने देश के लोगों ने बसकों तक सेवा का मुकर दिया वो भी या तो चुप है या इन शडियंतों का समर्थन कर रहा है लेकिन इन शडियंतों कारियों से मैं कहना चाहता हूँ देश इन शडियंतों का पूरी ताकत से जवाब देगा साथ्यों माम बाटी मानुस की बाते करने वालों मैं आज भारत माता के लिए आवाज बुलंद करने का साहत नहीं है साहत इसलिए नहीं है क्योंकि इतने सालों में इन लोगों ने पूलिटिस को क्रिमिनलाइज किया है करप्शन को इंस्टिटुशलाइज किया है और प्रशाशन और पूलिस को पूलिटिसाइज किया है आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले ही मारी जापि नर्शनार की दुखद बर्शी थी देश इस गटना को गरीबों और दलीतों के इस नर्शनार को कभी नहीं भुलेगा लेकिन बंगाल तुरुमूल से ये पूछना चाहता है जिनोंने नंदी ग्राम में गोलियां चलाई थी जिनोंने गरीबों का खुन बहाया आप उनी को पार्टी में क्यों शामिल कर रही है बंगाल पूछना चाहता है क्या बंगाल का गरीब क्या केवल बोट लेने के लिए ये भाई योई भेनों ये वो सरकार है जो आप दाम में भी मुशिबत के समय भी प्रस्दाचार के रास्ते खोचती रहती है इसे बड़ा अपरात और क्या हो सकता है इतना बड़ा साइकलोन आया चक्रवात आया इतना कुछ तबाह हो गया लोगों की मदद के लिए के अंदर सरकार ने जो पैसे भेजे उसका इन लोगों ने क्या किया ये पस्चिम मंगार के लोग भली भाती जानते हैं हालात ये थे कि कोड तक को इस पर सकत टिपड़ी करनी पड़ी आप कोरोना के दोरान आये संकट को भी याद करिये पूरी दुनिया में ऐसा कोई नहीं था जो इससे प्रभावित नहीं हुआ हो जिसकी रोजी रोटी पर इसका असर न पड़ा हो केंदर सरकार ने तुरंथ पस्चिम मंगार के लाखो परिवारों के लिए मुप्त राशन की ववस्ता की ताकि बंगाल में मेरे कोई भी गरीब परिवार में रात को चूला न जले ऐसा दिन जाना नहीं चाहिए लेकिन केंदर सरकार के बेजे राशन को भी यहां की सरकार सही तरीके से गरीबों तक पहुँचाने में असफल रही भाई और बेनो यह तो शुक्र है कि केंदर सरकार ने गरीबों के किसानों के हमारी बेहनों के पस्चिम मंगाल में लगबग चार करोड जनदन बैंक खाते खोले थे तब ही कोरोना की उस मुश्टिल गड़ी में यहां के गरीब बेहनों के जनदन बैंक खाते में सीधे रुपिये जमा किये जा सके केंदर सरकार ने उजवला योजना के तहट यहां की नब्बे लाजच जदिक बेहनों को मुप्त एल्पीजी गैस कनेक्शन भी दिया है गरीब के घर में गैस कनेक्शन था तब ही केंदर सरकार ने कोरोना के समय मुप्त गैस सिलिंडर देने में सपल हुआ साथियों मुझे बहुत पीड़ा है कि कोरोना के इस मुश्किल समय में पच्चिम मंगाल के लाखों किसानों को सेंकडो करोर रुपिये नहीं मिल पाए कोरोना के दोरान देश भर के किसानों के बैंक खाते में पी-एम सम्मान नीदी के तहट हजारो करोर रुपिये जमा किये गए अभी तक इस योजना के तहट देश के दस करोर से अधिक छोटे किसान परिवारों के बैंक खाते में एक लाख पंद्रा हजार करोर रुपिये जमा किये जा चुके हैं इसमें मुझे दुख के साथ कहना है इसमें पस्चिम मंगाल के भी लाखों किसान परिवार हो सकते थे लेकिन यहां के एक भी किसान को यह लाख नहीं मिल पाया क्योंकि यहां की सरकार ने इस योजना से जुडने से इंकार कर दिया सोचिए पस्चिम मंगाल के किसानों के साथ कितना बड़ा अन्या किया गया अब जब पस्चिम मंगाल के किसानों ने ममताद दीजी को सबब सिखाने का मन बना लिया है तो सिर्फ कहने के लिए दिखावे के लिए कुछ दिन पहले राजसरकार ने बेमन से इस योजना से जुणने की सहमति वाली इठी भेज़ दी है लेकिन साथ्यों किसानों के पास सीधे पैसे जाएं इससे यहां की सरकार को कितनी दिक्कत है यह सिर्फ एक आखड़े से समझाता है बंगाल के लाखों किसानों को पी-एम किसान सम्मान निजी का लाब मिल सकता है इस मैं से पचीस लाख से जादा किसानों ने टी-एम सी सरकार के पास इस सुवीदा का लाब लेने के लिए अप्लाइट किया हुआ है बारत सरकार ने गोचना की जो जागरूप किसान थे वो सामने होकर कि उन्होंने अप्लिकेशन डाल दी और यहां कैसी सरकार है किसानों से कैसी उनकी दुश्मनी है पचीस लाख में से इतने सालों में सुरफ छे हजार किसानों का नाम को तै कर पाए पचीस लाख में से छे हजार सोचिए सिर्फ छे हजार किसान लेकिन आप यह जानकर और हरान हो जाएंगे कि केंदर सरकार अब भी इन छे हजार किसानों को उनको भी सीधे पैसे टांसपन नहीं कर पा रही है हम चाहते हैं तो भी नहीं कर पा रहे हैं इसकी वज़ब भी यहां की सरकार है टीमसी सरकार ने अभी तक इन किसानों के खाते में पैसे ट्रांसपर करने के लिए राजज्य एजंसी का बैंक डिटेल केंदर सरकार को दिया ही नहीं है एक एक दिन करके ऐसे ही निकलता जा रहा है मा माटी मानुस कहने वाली सम्वेदन हिंता बंग्याल का हर किसान देख रहा है मैसूस कर रहा है किसान के नाम पर कौन अपनी राजलिति ग्रोटिया सेख रहा है और कौन किसानों के जीवन से एक-एक परिशाई दूर करने के लिए दिन राज काम कर रहा है ये देश पिछले छे साल से देख रहा है मैं आज मागंगा के तड़ पर खड़ा हूँ तब मैं बंग्यार के मेरे किसान भाईयों को विश्वास देने आया हो इस चुनाओं के बाद भारतिय जंता पार्टी की सरकार बनाना अपने तै कर लिया है इस चुनाओं के बाद भाज़पा की सरकार बनने के बाद पहली केबिनेट मिटिंग में बारत सरकार की किसानों की जो योजना है उसको तेज़ गती से लागू करने का अंदिर नहीं किया जाएगा इतना ही नहीं मैं बंगार के किसानों को वादा करता हूँ कि देश के और किसानों को जालाब मिला है आपको जिसलाब से बंतित रखा गया है वो पुराने पैसे भी भारत सरकार मंगाल के किसानों को देदे भारत माता की भारत माता की किसानों का हक हम देखर के रहेंगे ममता दिजी की सरकार गरीबों की चिंता से कितना दूर है इसका एक और उदारन केंद्र सरकार की आईश्मान भारत योजना है आईश्मान भारत योजना के तहट पूरे देश के अस्पतलों में पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुमिजा से भी पस्चिम मंगाल का गरीब मरीज वन्चित है किसी को कैंसर है किसी को हाट की बिमारी है किसी की कोई और गंबीर सरजरी है बंगाल के लोग जो काम के लिए बाहर जाते हैं उन्हें भी इस योजना का बहुत बड़ा लाब मिलता लेकिन यहां की सरकार इस योजना के खिलाब अड़ी हुई है जो पार्टी अपने कारकरतों की जेब बढ़ने के लिए अपनी राजवीती के लिए किसानों और गरीब बरीजों के हित से खेल सकती है उसकी मनसा आप बली भाती समच सकते हैं भाई और बैनो राज्य सरकार द्वारा खड़ी की गई तमाम अड़्चनों के भावजूर केंद्र सरकार बंकिवार के लोगों के विकास के लिए पूरा प्रयास कर रही है हाईवे हो फ्राइव ओवर हो रेल निटवर्ग हो एरपर्ट हो पॉर्ट हो जलमार्ग हो इंटरनेट की सुविदा हो इन सभी पर केंद्र सरकार एक बड़ी राशी खर्च कर रही है प्रदान मंत्री आवाश योजना के तहत पस्चिम मंगार के करीब 37 लाग गरीबों को गर बनाने के लिए पैसा दिया गया है मंगार में करीब 37,73,44 बनाने के लिए भी बड़ी मदद केंद्र सरकार ने दी है गरीबों को मुप्त राशन देने के लिए भी बड़ा खर्च केंद्र सरकारी उठा रही है भाईयों बहनों पश्चि मंगाल का विकास तेज गति से करने के लिए यहां भी डबल इंजी की सरकार आवशक है करप्शन करप्शन और टोला वाजीता वटेगी जब यहां आसोल परिवोर्टन आएगा जब यहां भाजपा की सरकार बनेगी यह परिवोर्टन क्या होता है यह पडोस में त्रिपुरा में हम अनुभाव कर रहे हैं वहां भी पश्चि मंगाल की तरह सालों तर लेप के सासन ने बरबादी भलाई त्रिपुरा के लोगों ने लेप को हटा कर बाजपार पर भरोसा किया हमारे सारे साथी नए थे राज नीती में भी नहीं थे शासन में तो पहली बार कदम रखाता लेकिन इरादान नेक था महनत में कोई कमी नहीं थी त्रिपुरा की जिन्दी की बदलने के लिए जी जान से जुटे हुए है आद देखिए विकास नी योजनाओं को तेजी से जमीन पर लागू करने में त्रिपुरा बहतरीन काम कर रहा है वही यहां की सरकार विकास की योजनाओं को रोकने में ही अपनी शक्ति लगा रही है पस्तिम बंगाल सरकार ने नई राश्तिय सिक्षा निती अभी लागू ही नहीं की है राशनकार धारत देश में कहीं भी अपने हिस्षे का सस्ता रासन ले सके इसकी लिए वन नेशन, वन राशनकार योजनाओं केंदर सरकार चला रही है पस्तिम बंगाल के लोकों को अब भी उसके लागू होने का इंतजार है इसका सबसे बड़ा नुक्सान दूसरे राज्यों में काम कर रहे पस्चिम मंगाल के गरीब मद्धुरों का हो रहा है सांत्वा वेतनायों भी देश के कितने ही राज्यों में लागू हो चुका है लेकिन पस्चिम मंगाल में ये अभी तक लागू नहीं हो पाया है बल्कि मुझे तो बताया गया है कि यहां कि सरकार तो अपने कर्मचारियों को सेलरी तक समय पर नहीं दे पा रही है भाई और बेनों बंगाल फुटबॉल से प्यार करने वाला राज्य है और इसलिए मैं फुटबॉल की बाजा मैं कहना चाहता हूँ टीमची ने एक के बाद एक कई फाउल कर लिये है मिस गवनन्स का फाउल विरोधियों पर हमले और हिंसा का फाउल बंगाल के लोगों का पैसा लूटने का फाउल और आस्था पर हो रहे हमलों का फाउल बंगाल के लोग सब देख रहे हैं इसलिए अब बहुत ही जल बंगाल तुरुनमुल को रामकार दिखाने जा रहा है अब समय और फित्या बदल रही है बुवा बतिजाबाद को पच्चिम बंगाल से हताने का मन आप लोग बना चुके हैं टी-एमसी के वो सभी साथी जो बुवा बतिजाबाद से परेशान हैं वो भी बंगाल की सेवा करने के लिए तड़प रहे हैं बंगाल की सेवा अपनी जिंदिगी का बाकिस हमाए बंगाल के लिए खपाना चाहते हैं पर इसलिए उन से राम राम करके यहां पर जैसी राम करने आए हैं जिनको सही माहने में पस्टिम मंगाल के गरीबों की जिनता है यहां के विकास, यहां के संस्कृति, यहां के तोर तरीकों की जिनता है वो आज सभी हमारे साथ, मेरे साथ, मेरे भाज़पा के साथ जुड रहे हैं TMC के तोलावाज, उनका सिंडिकेट अब कुछ दिन के ही महमान है मुझे उमीद है कि बंगाल का स्थानिय प्रसासन सम्विधान को सर्वो पर ही रखते हुए ही काम करेगा किसी को TMC के तोले बाजों से तोला बाजों से डरने की जरूरत नहीं बंगाल की धर्ती के गवरों के लिए बाज़पा के प्रत्यकारकरता का त्याग उनकी तपस्या, उनके बलिदान ने समूचे बंगाल को यह साथ करा दिया है किस बार पोरी बोर्तन होके रहेगा मैं आपसे एक बात और भी कहना चाहता हूँ बंगाल में हमारी लड़ाई T.M.C. से हैं लेकिन साथ ही इनके छूपे हुए दोस्तों से भी जरा सावधान रहना है आप लोगों ने कही बार चुनाओगा खेल के अंदर मैच फिक्सिंग होता है लेकिन अब लेप कॉंग्रेस अर्ट्रनुमूल मिलकर राजनिती मैच परदे के पीछे मैच फिक्सिंग कर रहे हैं दिल्ली मैच लेप कॉंग्रेस अर्ट्रनुमूल ये तीनो एक साथ बंद कमरों में मिलते हैं बैठते हैं एक साथ मिलकर रणदिती बनाते हैं केरल में कॉंग्रेस और लेप ने मिलकर डिल कर रखिये पाच सल तुम लूटो पाच साल हम लूटेंगे लेकिन मंगाल में लेप और त्रनुमूल एक दूसरे से लड़ने का चरप दिखावा करते हैं इसलिए लेप और कॉंग्रेस को वोट देने का मतलब है ये परदे के पीछे जो खेल चल रहा है उस खेल का शिकार हो जाना हमें सजग रहना है और दूसरों को भी सजग करना है कि हमें इस दोखे बाजी का सिकार नहीं होना है भाई और बैनों जब मैं यहां आ रहा था तुम बुझे बारतिय तेनीस जगत की बड़ी हस्ती अक्तर अक्तर अली साथ के कोलकता में नीधन की दुखत खबर भी मिली मेरी समयदराएं उनके परिवार उनके प्रसंसों को के साथ है साथियों इन सब के बीच आप भी कोरोना से लड़ाई को जारी रखिए अब तो दोदों बेड़ी इंडिया वैक्षिन आ चुकी है भारति का करण भी नए रिकॉर्ड बना रहा है कोरोना वायरस से देश के हर नागरिक को जल्द से जल्द सुरक्षित करने के लिए हम कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं यहां तक कि दुनिया भर के दर्जनों देशों को भी उनके टिका करना अभियान में आज भारत मदद कर रहा है मानवता की सेवा करने वाले ऐसे ही भारत की कलपना नेता जी सुभाज चंद्र बोस्त ने स्वामी विवे कानन जी ने गुर्देव रुमिद्र नाथ ठाकोर जी ने ऐसे ही सामर्थवान भारत के लिए डॉक्टर शामा पुर्जाद मुखर जी ने अपना जीवन खपा दिया भारत के सामर्थव को भारत की आत्मिंजिर फरता को पस्चि मंगार चे उर्जा मिलती रहेगी आशिरवात मिलता रहेगा इसी कामना के साथ आप सबको मेरी बहुत बहुत शुक कामना है मेरे साथ दोनों मुठी बन करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत भारत माता की भारत माता की